लक्षमी और कुलक्षनी ये दोनों बेने हैं और ये दोनों ही रात्री को ब्रह्मन के लिए संसार में आती है अब जिसको लक्षमी की आवश्यक्त आए जिसको लक्षमी की जरुवत है तो वह लक्षमी को प्राप्ष करने के लिए सारे उपाए भी करता है लक्ष्मी आती भी है लक्ष्मी को मीठा पसंद है जिस गर में चौबी सो गंटे मीठे का भोग लगता रहे सुबै भोग लगाव उसको रात्री में उठा लो रात्री को शैन भोग अलग लगाव उसको सुबै उठा के प्रसाद को वित्रन कर दो उन गरों में लक्षमी आती है और जिन गरों के अंदर मीठे का उप्रियोग होता ही नहीं रसोई में सिर्फ तीखे का ही प्रियोग होता है नीवू का प्रियोग होता है मिर्ची का प्रियोग होता है तीखा तो लक्ष्मी की जो बहने कुलचनी उसे तीखा अतिप्रिया है वे उसकी सुगंद लेती हुई चली आती है और जिन गरों में कुलचनी आ जाती है आप जानते हो उन गरों की क्या दुर्दशा होती है इन दुर्दशाओं से बचने के लिए आप हमेशा ये याद रखें कि हमें कुलचन कुलच्ष्मी के जो रचे हुए लच्षणे उन लच्षणों से दूर रहें हमें घर में भी अगर नीबू और मिर्च रखने पड़ें तो एक इस्तान पर न रखें दोनों को फ्रिज में भी अलग-अलग खाने में बॉक्स में रखें अगर तुम कर सकते हो तो नीबू और मिर्च को दर्वाजे पर डांगो लक्षमी को तो दोड करके भीतर आना पड़ेगा और कुलक्षमी को बहार ही भोजन मिल जाएगा दर्वाजे पर मिल जाएगा न, नीवू और मिरच तो जितनी वहाए, जितनी अलाए, जितनी बलाए सब उसी नीवू और मिरच पर आ जाती जहां तीखा बनता है वहाँ शैतानी पावर आ जाया करती है और जिन रसोईयों में मीठे का अपयोग होता है वहाँ सदिव लक्ष्मी का बास होता है और नाराइन का बास होता है जे जे स्रीरादी शाम शामा शाम की